इस वीडियो में हमारे पास एक क्वेश्चन है sine x into sine two x into sine three x. तो इसको इस तरह से लिखते हैं, let I equals sine x sine two x into sine three x. अब ये जो क्वेश्चन यहाँ पर है ये ऑब्वियसली ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी की हेल्प से सॉल्व होगा, because इस पूरी एक्सरसाइज में क्वेश्चन इस तरह से हैं कि हमें ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज़ करनी है। तो यहाँ पर कौन सी आइडेंटिटी यूज़ करेंगे, देखो एक आइडेंटिटी है ट्रिग्नोमेट्री में कि two sine x sine y is equal to cos x minus y minus cos x plus y. तो यहाँ पर हम ये माइंड में लेके चलेंगे कि हमने ये अप्लाई करना है। तो सबसे पहले तो हम टू से डिवाइड करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे, two sine x sine two x और ये साइन थ्री एक्स हम अलग लिख देंगे। तो हमने इनको एक साथ ले लिया क्योंकि आप देख सकते हैं आइडेंटिटी में बस दो चीज़ें हैं, दो बारी साइन है, तो हम इनको हमने लिया है। हम इन दोनों को भी एक साथ ले सकते थे और हम इसे और इसे भी एक साथ ले सकते थे, तो भी हमारा ये सॉल्व हो जाता है। तो अभी हमने अप्लाई नहीं किया, अभी जस्ट इसको बस ऐसे करके लिखा है। और अब हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे ये आइडेंटिटी, तो ये हो जाएगा cos x minus y means x minus two x minus cos x plus y means x plus two x और फिर है sine three x d x. थोड़ा इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा कॉस माइनस एक्स होगा, बट कॉस का माइनस गायब हो जाता है, सिंपली कॉस एक्स आ जाता है, कॉस थ्री एक्स है ना। मतलब कहने का ये मतलब है मेरा कि cos minus x is equal to cos x होता है। Okay, sine three x d x. और अब हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा cos x sine three x minus cos three x sine three x. और अब यहाँ पे दूसरी आइडेंटिटी लगाने का समय आ चुका है। तो देखो कौन सी आइडेंटिटी, तो यहाँ पे एक काम करते हैं, थोड़ा पलट के लिख देते हैं, because ये बड़ा ना एंगल जो है ये पहले रहे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर देखो, One upon two sine three x cos x. बस मैं थोड़ा पलट के लिख रहा हूँ, बड़ा एंगल पहले हो, ये थ्री एक्स बड़ा है एक्स छोटा है, तो बड़ा पहले हो तो इजी रहता है, यानी थोड़ा माइनस माइनस की प्रॉब्लम नहीं होती है। और ये साइन थ्री एक्स को भी मैं पहले लिख देता हूँ, तो एक प्रॉपर शेप यहाँ पर बन जाएगी। ओके, और अब हम यहाँ पर फिर से दो आइडेंटिटीज़ लगाएंगे। एक तो है कि two sine x cos y, ये होता है sine x plus y plus sine x minus y. उसके अलावा two sine x cos x, ये होता है साइन टू एक्स। तो two sine x cos x इसमें यूज़ होगा बिकॉज दोनों ही सेम एंगल हैं, and two sine x cos y इसमें यूज़ होगा बिकॉज ये एंगल डिफरेंट है, तो ये ध्यान रखो। ओके, तो ये हो जाएगा देयरफॉर आई इक्वल्स, तो सबसे पहले तो टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो ये वन अपॉन फोर हो चुका है, मतलब ये टू पहले से था, एक और हमने डिवाइड और मल्टीप्लाई करेंगे जिससे कि शेप में आ जाए। और अब हम इन आइडेंटिटीज़ का यूज़ करेंगे, तो ये है, आ, हम यहाँ पे ये अप्लाई करेंगे तो sine x plus y plus sine x minus y, ये हुआ, ठीक है ना, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं है ब्रैकेट की, माइनस ये है साइन टू एक्स, तो साइन टू और एक्स है थ्री एक्स, तो ये आ चुका है यहाँ पर ऐसे। थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं तो sine four x plus sine two x minus sine six x d x, और अब इसका इंटीग्रेशन होगा one upon four. Sine x का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स होता है, और इसको डिफरेंशिएट करके हम यहाँ पे लिख देंगे ऐसे। इसके अलावा साइन टू एक्स का cos two x upon two, और ये हो जाएगा माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा कॉस सिक्स एक्स अपॉन, इसको डिफरेंशिएट करेंगे सिक्स आएगा, उससे डिवाइड कर देंगे और फाइनली प्लस सी लिख देंगे। अ, थोड़ा सा प्रॉपर ऑर्डर में लिख देते हैं, यानी प्लस वाला पहले, इन दोनों को बाद में, तो ये हो जाएगा one upon four Cos six x upon six minus cos four x upon four minus cos two x upon two plus c, ये हमारा आंसर है। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें।